नमस्कार, मैं हूँ आपकी होस्ट विभा और आज हम बनाने वाले हैं स्पेशल मटर मशरूम करी। स्पेशल इसलिए है क्योंकि हम इसे बनाएँगे एक अलग अंदाज में, जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो आप पूरा वीडियो देखिए और वीडियो पसंद आता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। और हाँ, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। मटर मशरूम बनाने के लिए हमने लिया है 250 ग्राम मशरूम, जिसे गर्म पानी से धोकर इसकी इम्प्योरिटीज को निकाल दिया है और हमने इसे चौकोर टुकड़ों में इस तरह से काटा है। 300 ग्राम हरी मटर लिए हमने, जिसे छीलकर उसके दाने निकाल कर ले लिए हैं। चार बड़े चम्मच हमने फ्रेश दही लिया है, जो कि बिल्कुल खट्टा नहीं है। दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा रफली चॉप किया है, छह सात लहसुन की कलियाँ। चार लाल टमाटर लिए हैं हमने बड़े साइज़ के, इन्हें भी रफली चॉप किया है। ये एक छोटा चम्मच जीरा लिया है, दो टुकड़े दालचीनी के लिए हैं। हल्दी पाउडर एक छोटा चम्मच, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। नमक स्वाद के अनुसार और गरम मसाला एक छोटा चम्मच हमने लिया है। तो इतने ही चीज़ों की हमें ज़रूरत होगी, इसके अलावा हमें तेल चाहिए इसे बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल के गरम कर लिया है और उसमें अब हमने जीरा और दालचीनी डाल दी है। जीरे क्रैकल हो रहे हैं तो अब हम इसमें डालेंगे प्याज, अदरक और लहसुन। तो ये देखिए हमने इसमें डाल दिया है अदरक, लहसुन और प्याज। इसको थोड़ा सा लाइट ब्राउन होने तक हम भून लेंगे। जब तक ये प्याज भून रहे हैं, हम ये दही में सारे ड्राई मसाले मिक्स कर देंगे। दही में मिक्स करने से ग्रेवी का कलर और टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो हम ये सभी मसाले दही में मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसे मसाले में डालेंगे। तो ये सभी मसाले मैंने डाल दिए दही में, इसे अच्छी तरह से मिक्स करके साइड में रख देंगे। जब तक हम चेक कर लेते हैं, हमारे प्याज भुन गए हैं। ये देखिए, हल्के से गोल्डन कलर के ये हो गए हैं, बस इतना ही हमें चाहिए था। तो अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। टमाटर डालकर इसे ढक कर के हमें पकाना है टमाटरों के सॉफ्ट होने तक। तो ये टमाटर डाल के मिक्स किया मैंने, अब कढ़ाई को कवर करेंगे और इसे ढककर सॉफ्ट होने तक पकने देंगे। थोड़ी देर हो चुकी है, देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं, बहुत ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसका पेस्ट बनाना है। तो ये टमाटर पक चुके हैं, अब हम इसे निकाल कर ठंडा होने देंगे, फिर इसका बिल्कुल बारीक स्मूथ सा पेस्ट तैयार करेंगे। ये ठंडा हो गया है, मैंने इसे जार में डाल दिया है और अब हम इसे ग्राइंड करके बिल्कुल बढ़िया पेस्ट तैयार करेंगे। ये देखिए, मैंने तैयार कर लिया है।
तो अब हम सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। मैंने सेम कढ़ाई यूज़ की है, उसमें हमने दो बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाला है। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयल गर्म हो रहा है तो अब हमने इसमें एक चम्मच जीरा डाल दिया है। दो तेज पत्ते डाल दिए हैं। जीरे को क्रैकल होने देंगे, फिर हम इसमें मसाला डालेंगे जो हमने ग्राइंड करके अभी तैयार किया है। तो जीरे क्रैकल हो गए हैं, अब हम ये मसाला इसमें ऐड कर देते हैं। ये मैंने डाल दिया है। इसे अब हम भुनने देंगे ऑयल छोड़ने तक। इसे हम ढक करके थोड़ी देर के लिए पकने देंगे, जिससे अच्छी तरह से पक भी जाएगा और भुन भी जाएगा। ऑयल भी इसमें से सेपरेट होने लगेगा तो हम इसे कवर कर देते हैं। ये देखिए, थोड़ी देर हो गई है, आप देख सकते हैं ऑयल इसमें थोड़ा थोड़ा सा ऊपर आ रहा है। ये अच्छी तरह से नहीं भुना है अभी, क्योंकि अभी हम ये ड्राई मसाले जो हमने दही में ऐड किए थे, इसको मिक्स करके भी हम ये मसाला भूनेंगे। तो ये मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा पानी हम डाल देंगे इसमें, क्योंकि थोड़ा मसाला बर्तन में लगा रह जाता है तो हम उसे इस मसाले में ऐड कर लेंगे। ये मैंने डाल दिया थोड़ा सा पानी, इसे मिक्स करेंगे और फिर से इसको पकने देंगे थोड़ी देर के लिए। तो हम इसे कवर कर देते हैं और ऑयल सेपरेट होने देते हैं इसमें से। दो तीन बार बीच में चलाते हुए थोड़ी देर तक मैंने इसे भून लिया है। ऑयल सेपरेट होने लगा था तो अब हमने इसमें डाल दी है मटर। मटर हमने हरी वाली यूज़ की थी, इसलिए हम पहले मटर डाल के पकाएँगे। अगर आप पैकेट वाली मटर यूज़ कर रहे हैं, फ्रोजन मटर, तो आप उसे मशरूम के साथ में डाल सकते हैं, पहले से पकाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये मटर को हम कवर करके पकने देंगे सॉफ्ट होने तक। देखिए मटर हमारी पक चुकी है, ऑयल बिल्कुल ऊपर आ रहा है, मटर हो चुकी है। तो अब बारी आ जाती है मशरूम की। अब हम इसमें मशरूम ऐड करेंगे। थोड़ी सी कसर अभी मटर में बाकी है तो वो मशरूम के साथ पक जाएगा। तो मशरूम को डाल के हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये देखिए, और इसे कवर करके लो फ्लेम पे हम पकने देंगे कम से कम 10 मिनट तक। तो हम इसे कवर कर देंगे। थोड़ा सा पानी हम ऐड कर देते हैं, बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है, पर हाँ आप थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। तो मुझे ऐसी ही थिक ग्रेवी पसंद है, इसलिए मैंने ज़्यादा पानी ऐड नहीं किया है। अब हम इसे कवर करेंगे और 10 मिनट तक लो फ्लेम पे पकने देंगे, फिर हम इसे चेक करेंगे।
तो मैंने कवर कर दिया है, अब हम इसे पकने देते हैं। और ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं लो फ्लेम पे पकते हुए। देखिए आपको कितना बढ़िया ग्रेवी का कलर आ गया है सब्ज़ी का। बहुत ही बढ़िया ये मटर मशरूम बनके तैयार हुए हैं। तो आप देर किस बात की है, धनिया पत्ती से इसे गार्निश करिए और सर्व करने के लिए निकाल लीजिए जैसे मैंने निकाला है। देखिए कितनी बढ़िया मटर मशरूम की सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। ये बहुत ही फटाफट बन जाती है और बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप इसे लंच में भी दे सकते हैं बच्चों को या कभी भी बना सकते हैं। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। तो मिलते हैं हम एक नई रेसिपी के साथ में। Till then bye bye.